नमस्कार दोस्तों, देसी घी खाने के स्वाद को और ज्यादा बेहतरीन बना देता है। घी की खुशबू बहुत बेहतरीन होती है, जो खाने की लालसा को बढ़ा देती है। भारत में वैदिक काल से ही दूध और उससे बने उत्पादों का ही इस्तेमाल किया जा रहा है। घी भी उन उत्पादों में से एक है। घी शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा से हुई है। घी एक शक्तिशाली दूध उत्पादक है, जो आहार के साथ साथ धार्मिक कार्यक्रमों जैसे पूजा पाठ, विवाह आदि में भी काम आता है। घी को संस्कृत में घृतम, पंजाबी में घियो, मराठी में तूप, बंगाली में घी और उड़ीसा में घियो कहा जाता है। घर में बने घी में किसी भी प्रकार की मिलावट नहीं होती, इसलिए घर में बना हुआ घी सबसे ज्यादा लाभकारी होता है। दोस्तों, घी खाना स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सभी बेनिफिट्स को जान लेते हैं। नंबर वन, घी का सेवन कैंसर जैसी बीमारियों से लड़ने के लिए लाभकारी है। एक शोध के अनुसार घी में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कैंसर के असर को बहुत कम कर देते हैं। कैंसर से बढ़ने वाले ट्यूमर को पनपने से रोकने के लिए भी घी का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। नंबर टू, घी का सेवन गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। घी में कुछ ऐसे पौष्टिक गुण पाए जाते हैं जो गर्भवती महिला और उसके होने वाले शिशु के लिए बहुत लाभकारी होते हैं। घी का सेवन चावल और दही के साथ मिलाकर करने से यह शिशु के दिल के लिए बहुत लाभकारी होता है। गर्भ में पल रहे शिशु के दिमाग के विकास के लिए गाय घी का सेवन छठे महीने से चावल के साथ करना लाभकारी होता है। कमजोरी से गर्भवती महिलाओं को बचाने के लिए गाय घी का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। नंबर थ्री, घी का सेवन हमारी आंखों के लिए बहुत लाभकारी होता है। घी में अत्यधिक विटामिन पाए जाते हैं। उन विटामिन में से एक विटामिन ए है। विटामिन ए की कमी से आंखों की रोशनी कम हो सकती है, जो हमारी आंखों को काफी हद तक प्रभावित कर सकती है। घी में भरपूर मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है, जो हमारी आंखों की रोशनी के लिए फायदेमंद होता है। नंबर फोर, दिमाग को तेज करने के लिए घी का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रकाशित शोध के अनुसार आयुर्वेद में घी में कुछ ऐसे गुण पाए जाते जो हमारी स्मरण शक्ति को काफी हद तक बढ़ाने में मदद करते हैं। घी का सेवन हमारी याददाश्त को बढ़ाने में एक ब्रेन टॉनिक के जैसे कार्य करता है और घी का सेवन हमारे दिमाग को स्वस्थ बनाए रखता है। नंबर फाइव, घी के सेवन से वजन कम कर लोगों को फिट रखा जा सकता है। घी में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारे वजन को कम करने में मदद करते हैं। एक शोध के अनुसार घी में सैचुरेटेड फैटी एसिड और ओलिक एसिड पाए जाते हैं, जो वजन को बढ़ने से रोकते हैं और बढ़े हुए वजह को कम करने में सहायक सिद्ध होते हैं। नंबर सिक्स, घी के सेवन से हड्डियों को मजबूत बनाया जा सकता है। विटामिन के की कमी से होने वाली हड्डियों की परेशानियां जैसे हड्डियों का जल्दी टूट जाना और जुड़ने में दिक्कत होना, यह सब कमजोर हड्डियों की निशानी होती है।
ऐसे में भैंस के दूध से बने घी का सेवन बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि भैंस के दूध से बने घी में विटामिन के की भरपूर मात्रा पाई जाती है, जो हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करती है। नंबर सेवन, घी का सेवन हमारी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए लाभकारी होता है। घी में कंजुगेटेड लिनोलेनिक एसिड पाया ज्यादा है, जो हमारी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है और हमारी शारीरिक कमजोरी को दूर करने में सहायक होता है। ज्यादातर बीमार रहने वाले लोगों के लिए घी का सेवन बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि घी हमारी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है और कमजोरी दूर कर रोगों से लगने की क्षमता प्रदान करता है। और लास्ट है नंबर एट, घी का सेवन हमारी त्वचा के लिए भी बहुत फायदेमंद होता है। घी में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो हमारी त्वचा की कई परेशानियों जैसे त्वचा का रुखापन, त्वचा पर सूजन आना, त्वचा में खुजली होना और एलर्जी से होने वाले लालपन को ठीक करने के लिए घी का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। घी हमारे चेहरे पर चमक और फटे होंठ को ठीक करने के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.